Hello everybody, welcome back to another video. तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि minecraft में shaders कैसे डाउनलोड करते हैं। तो बिना किसी देरी के लिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन। आप लोगों को अपने मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन करके उसमें से एक एप्लीकेशन मॉड मास्टर नाम का डाउनलोड कर लेना है। अब मैंने डाउनलोड किया हुआ हो तो मैं आप लोगों को डायरेक्ट ओपन करके बता देता हूँ। तो अगर आप लोग इसको ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा खुल जाएगा। ये खुलने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको खुलने में, लेकिन खुल जाएगा। जैसे ये खुलेगा आप लोग को इसमें से न्यू वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट कर लेना है, वो सबसे ऊपर ही रहता है। न्यू वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को इसमें कुछ उसमें टेक्सचर्स दिखेंगे, आप लोगों को उस पर क्लिक करना है। उसको जैसे ही क्लिक करोगे आप लोगों को इसमें shaders दिख जाएंगे। आप चाहो तो इसमें प्रीमियम वाला घर खरीद सकते हो, लेकिन अगर आपको फ्री वाले चाहिए तो वो भी है। अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो फ्री वाले मिल जाएंगे। आप लोगों को इसमें से कोई भी एक सिलेक्ट करना है। उसको सिलेक्ट करने के बाद अगर आप चाहो तो देख सकते हो कि इसमें क्या क्या है। देखने के बाद आप लोग को डाउनलोड करने के लिए इसमें थोड़ा स्क्रॉल नीचे करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों को दिखेगा इंस्टॉल वाला ऑप्शन। आप लोगों को उस पर क्लिक करके सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। वो ऐसे करने से आप लोगों के गेम में इंस्टॉल हो जाएगा। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि shaders डाउनलोड करने के बाद कैसे दिखेगा। तो चलते हैं मेरे minecraft गेम में। देखिए ये है minecraft का सिंपल वाला वर्ल्ड जिसमें shaders नहीं है, एकदम रुका सुखा बेजान और नकली वर्ल्ड लग रहा है। लेकिन अब ये है minecraft का वर्ल्ड विथ shaders, एकदम असली लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हम लोग रियल लाइफ में खेल रहे हो। और आसमान देखो एक बार इसका, ऐसा लग रहा है कि असली आसमान है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए एक बार कमेंट कर देना कि आप लोगों को अगली बार क्या चाहिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।